दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि सुई किस तरीके से बांधते हैं और किसमें सुई कौन सी बांधना है, मतलब छोटी machine में कौन सी बांधना है, badi machine me कौन सी बांधना है और मोटे कपड़े पे कौन सी बांधना है, पतले पे कौन सी बांधना है, नॉर्मल कपड़े पे कौन सी बांधना है, सब कुछ इसमें कंप्लीट करूंगा। और साथ में ये भी बताऊंगा कि बांधने का तरीका किस तरीके से सही होता है और क्या-क्या गलतियां हो जाती हैं। तो ये नए लोगों के लिए है जिनको नहीं पता सुई किस तरीके से बांधते हैं और कौन सी बांधते हैं, तो इस वीडियो में सब कुछ मैं बता दूंगा। तो वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पे अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए फिर दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए छोटी machine जो होती है घर में हाथ से जो चलाते हैं, यानी कि हाफ शटल वाली, तो उसमें क्या है, उसका जो मत्था होता है उसका चपटा मत्था होता है। एक तरफ मत्था चपटा होगा और बाकी गोल होगी, मतलब आधी मत्थे पे कटी हुई होगी। तो वो जो होती है वो छोटी machine के लिए होती है, वो छोटी machine बांधते हैं। बांधने का तरीका सेम सबका एक ही जैसा होता है, वो मैं इसमें वीडियो में बताऊंगा। तो देखिए इसमें का गोल मत्था है, तो ये गोल मत्थे की है तो ये badi machine me बंधेगी। तो इसी तरीके से आप पहचान सकते हैं कि badi machine की सुई कौन सी है और छोटी machine की सुई कौन सी है। अब बात करते हैं कि कौन से कपड़े में कौन सी बांधना चाहिए। देखिए अगर आप सूट, सूट सलवार ब्लाउज वगैरह लगातार बना रहे हैं यही चीज़ें, तो आपको जो है चौदह नंबर सुई लगाना चाहिए। चौदह नंबर सुई सही चलती है। और अगर आप शर्ट बना रहे हैं, नॉर्मल है, शर्ट भी शर्ट ही बना रहे हैं, मतलब सिर्फ शर्ट बना रहे हैं, तो उसमें क्या है आप सोलह नंबर लगा सकते हैं। सोलह नंबर की सुई बहुत बढ़िया चलेगी शर्ट पे। और अगर आप पैंट बना रहे हैं पैंट का, तो भी आप सोलह नंबर चला सकते हैं। और अगर ज़्यादा मोटा कोई कपड़ा हो या मान लीजिए ज़्यादा मोटा कभी कभार बनाने को हो, तो उसमें आप चेंज करके अठारह नंबर भी लगा सकते हैं सुई। तो इसी तरीके से होता है। देखिए अगर आप सब कुछ बना रहे हैं सूट सलवार और जो है शर्ट पैंट, तो आप सोलह नंबर ही चलाएं। नॉर्मल सुई सोलह नंबर ही होती है, तो सोलह नंबर आप चला सकते हैं। अब इसके नुकसान और फ़ायदे क्या हैं। देखिए अगर आप मान लीजिए शर्ट बना रहे हैं तो आप अठारह नंबर की अगर सुई उसमें चला देंगे शर्ट में, अगर आप कॉटन की शर्ट बना रहे हैं तो धागा तो होता है पतला, ये धागा होता है पतला, जब आप चलाते हैं तो ये धागा तो होता है पतला, तो उसमें क्या है सुई होती है मोटी, तो वो अंदर जाएगी, अब मतलब जो है उसके बाद बाहर जब निकलेगी तो बड़ा छेद बना देगी और धागा जो है वो महीन होगा तो वो कवर नहीं कर पाएगा, तो दूर से निशान चमकेंगे। तो ये कमियां होती हैं, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। तो इसके ऊपर मैं कभी भी वीडियो बना दूंगा दूसरा। तो चलिए तब तक के लिए अब हम क्या करते हैं, अपनी सुई बांधते हैं। तो सुई बांधने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। देखिए इसमें एक तरफ जो है आप देख सकते हैं खांच है, सब में होती है सुई में, सब में खांच होगी, छोटी हो machine चाहे बड़ी हो machine, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, खांच सब में होगी। एक देखिए इधर साइड में आए और एक और इधर साइड में, बाकी कहीं पर खांच नहीं है। अब देखिए इसमें जो है खांच है, ये वो तो आप जब देखेंगे तो आपको दिख जाएगी, पूरी यहाँ तक होती है ऊपर तक, इसके अंदर से धागा चलता है तभी धागा नहीं काटती है। तो खांच हमें इधर साइड में करनी है और इधर साइड में प्लेन वाला हिस्सा रखना है। तो वो क्यों रखना है तो वो मैं आपको बता दूँगा अभी। और इसमें जो है, इसमें देखिए अगर आप खांच इधर अंदर साइड में कर देंगे तो आपकी मशीन जो है वो धागा काटने लगेगी, फिर आपको दिक्कत हो जाएगी। तो धागा आपकी ज़रूर ही काटेगी अगर आप उल्टी सुई बांध देंगे तो। आपको उल्टी सुई नहीं बांधना है, इसकी खांच जो होती है वो आपको इधर ही रखनी है और सीधी रखें, मतलब कहने का मतलब ज़्यादा घुमाएं नहीं उधर, ज़्यादा इधर ना करें, बिल्कुल सीधी सटीक में रखें और आपको पूरी बांध देना है। और ये चुटकी भी जो है खसकाएँ नहीं नीचे, इसको भी पूरा ऊपर तक बांधें। और इसका चेन जो है देखिए बिल्कुल जस्ट ऐसे करके गया हुआ है, तो सीधा बांधें ताकि आपको धागा डालने में आसानी हो, machine में धागा चले भी अच्छा। तो इस तरीके से करने के बाद अब हम चुटकी हाथ से टाइट करेंगे। पहले ये हमने हाथ से टाइट कर दी। तो इस तरीके से सीधा रखें तो सही रहता है, देखने में भी सही लगता है। तो इसको इस तरीके से कस के टाइट करें थोड़ा, ताकि ये निकले नहीं। तो इस तरीके से ये टाइट हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ अगर खांच वाला हिस्सा इधर ना हो तो क्या होता है। तो देखिए अगर हम धागा डालेंगे इस तरीके से, मान लीजिए धागा डाल दिया और हम कपड़े पे इस तरीके से चलाते हैं, तो देखिए ये धागा जो है जब अंदर जाता है तो, तो सुई है, सुई में जो खांच बनी हुई है इसके अंदर से धागा मतलब चपक के अंदर से चला जाता है, बाहर नहीं निकलता धागा, अंदर से चपक के जाता है तो धागा हमारा सेफ रहता है, तो धागा कटता नहीं है। लेकिन इधर साइड में हमारे भाई इधर उल्टी तरफ जो होता है इधर खांच होती नहीं है तो धागा बाहर से ही जाता है। तो क्या है, जैसे ही रगड़ लगती है धागे पे या कपड़े की या किसी चीज़ की, तुरंत धागा काट देती है। तो इस वजह से ये खांच बनाई जाती है और खांच के अंदर से धागा फिट होके जाता है। इस तरीके से जो है फिट होके अंदर से धागा जाता है। जब हम इस तरीके से चलाते हैं इसको तो ये अंदर जाता है, तो अंदर से फिट होता हुआ मतलब चला जाता है, बाहर निकलता है तो इस तरीके से। तो यही चीज़ होती है, तो इस वजह से धागा काट देती है मशीन अगर उल्टी सुई आप बांध देंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा, साथ में ये भी समझ में आ गया होगा सुई किस तरीके से बांधते हैं। तो वीडियो अगर ये पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए फिर दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।